फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy let's crack UPSC CSE Hindi. Smi Chanchal Kumar Sharma. Bharat के संविधान और राज्य व्यवस्था की हमारी इस सीरीज में आपका सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग अभी नौ सेशन कर चुके हैं इस सीरीज के और आज हमारा ये दसवां सेशन है। इस समय अध्याय पांच हमारा चल रहा है। हम लोगों ने संघ और उसका राज्य क्षेत्र देखा था। मैंने आपको कल बताया कि किस प्रकार से अनुच्छेद एक, दो, तीन, चार संविधान का भाग एक, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, किस प्रकार से भारत में, भारत संघ में संसद को यह अधिकार देता है कि नए राज्यों का प्रवेश, स्थापना, गठन से संबंधित और पुनर्गठन से संबंधित कानून बनाए। अनुच्छेद दो संसद को यह शक्ति देता है कि वो संघ में नए राज्यों को प्रवेश दे या उनकी स्थापना करे। और अनुच्छेद तीन जो है संसद को यह अधिकार देता है कि वर्तमान राज्यों के पुनर्गठन को भी वो विधि बनाकर कर सकती है। इस पूरी प्रक्रिया के बारे में हमने बात की थी। तो कैसे बनता है एक नया राज्य? कल हम लोगों ने देखा कि अगर पुनर्गठन करना हो तो दो शर्तों का पालन करना जरूरी होता है। सबसे पहले तो भारत के राष्ट्रपति से इस प्रकार के विधेयक को लाने के लिए पूर्वानुमति लेनी पड़ती है, प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए। उसके बाद राष्ट्रपति अनुमति देने से पहले संबंधित राज्य के पास में भेजते हैं उसका मत, उसकी राय जानने के लिए उस विधेयक को। और उसके बाद संसद साधारण बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करके किसी राज्य के नाम में परिवर्तन कर सकती है, सीमा में परिवर्तन कर सकती है, किसी नए राज्य का गठन कर सकती है। तो अनुच्छेद एक, दो, तीन और चार हमारा हो गया था। मैंने आपको राज्य पुनर्गठन का इतिहास भी बताया। भारत में आजादी के बाद कैसे भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की मांग उठी। उसके बाद एक धर कमीशन आया, एस के धर की अध्यक्षता में 1948 में। फिर आप देखिए जेवीपी कमेटी आई। जेवीपी कमेटी में तीन लोग थे, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। उसके बाद में आंध्र प्रदेश का गठन किया गया 1953 में, भारत के पहले राज्य का भाषा के आधार पर। और उसके बाद में हम लोग डिस्कस कर रहे थे आगे कि किस प्रकार से भारत में फजल अली रा, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन हुआ और उनकी सिफारिशों के आधार पर भारत में 1956 में ए बी सी डी की जो कैटेगरी है वो समाप्त कर दी गई और कुछ नए राज्य, चौदह राज्य, छह केंद्र शासित प्रदेश उस समय भारत में थे जो मैंने आपको बताए थे। इसके आगे का इतिहास, आगे क्या हुआ, आगे किस प्रकार से और नए नए राज्य बनाए गए, कैसे ये संख्या आज 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश तक आई है, इसको हम लोग आज देखेंगे। और इसी के साथ हम लोग बात करेंगे भाग दो नागरिकता के बारे में। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे संविधान का सिटीजनशिप, नागरिकता, उस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे आज के सेशन में। तो चलिए शुरुआत करें। सबसे पहले तो आप मुझे बताइए कि आप लोगों को मेरी आवाज ठीक से आ रही है? प्लीज कंफर्म, एक बार आप मुझे बताएं, कैन यू हियर मी? आवाज ठीक से आ रही है आप लोगों को मेरी? किसी तरह का कोई ऑडियो वीडियो इशू तो नहीं हो रहा है? चलिए, तो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के बारे में पता है आपको कि आप लोग यहाँ पर अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और इंडिया के टॉप एडुकेटर से घर बैठे पढ़ सकते हैं। आप नॉर्मल सब्सक्रिप्शन लेना चाहें प्लस का तो नॉर्मल भी ले सकते हैं, आइकॉनिक लेना चाहें तो आइकॉनिक भी ले सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको एक personal coach, daily answer writing practice मिलेगा। एक साल, दो साल या तीन साल तक का आइकॉनिक या एक दो तीन साल तक का नॉर्मल, जो सब्सक्रिप्शन आपको लेना हो, आप मेरा रेफरल कोड C K L I V E, ये मेरा रेफरल कोड है जो आप यूज कर सकते हैं अनअकैडमी के किसी भी सब्सक्रिप्शन में, और आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट यहाँ से मिलेगा, प्लस मेरा पर्सनल गाइडेंस आपको मिलेगा। तो याद रखिएगा ये रेफरल कोड किसी भी सब्सक्रिप्शन में आप अनअकैडमी में यूज कर सकते हैं, C K L I V E. और अगर आप एक साथ पे नहीं कर सकते तो लोन फैसिलिटी भी है, लोन लेकर भी आप अनअकैडमी से लोन लेकर अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और बिना किसी ब्याज के सारा पैसा 12 महीनों में 12 ईएमआई में आप पे कर सकते हैं। तो आपके पास एक लोन का भी ऑप्शन है, बहुत बढ़िया, लोन ले सकते हैं बिना किसी ब्याज के आप अनअकैडमी से और सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आप लोन से लेना चाहें तो लोन से ले लीजिए, एक साथ पे करना चाहें तो एक साथ कर दीजिए। तो हमारा जो ये चल रहा है भाग एक, संघ और इसका क्षेत्र, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, इसको कंटिन्यू करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम ने भारत में किस प्रकार से चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश भारत में आ गए थे उन्नीस सौ छप्पन तक, है ना। तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन और सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा हमारे यहाँ क और ख जो भाग थे के बीच की दूरी को समाप्त कर दिया गया, ग और को खत्म कर दिया गया। इनमें से कुछ को पड़ोस राज्यों के साथ मिला दिया गया तो कुछ को संघ शासित क्षेत्र के तौर पर पुनः स्थापित किया गया। तो उन्नीस सौ छप्पन को एक नवंबर को चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया। हुआ क्या, कुछ जो छोटे छोटे राज्य थे उनको पड़ोसी राज्यों में मिला दिया गया, कुछ को केंद्र शासित प्रदेश या यूनियन टेरिटरी बना दिया और इस प्रकार से भारत में चौदह नए राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश आए। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के द्वारा कोची राज्य में जो त्रावणकोर था और मद्रास राज्य का जो मालाबार और दक्षिण कन्नड़ का जो कसरगोड़ा था उसको मिलाकर एक नया राज्य बनाया गया केरल। केरल को आप लोग जानते ही हैं कि भारत का सबसे दक्षिणी राज्य ये आपको मिलेगा। तो केरल का गठन किया गया। इस अधिनियम ने हैदराबाद राज्य के तेलुगु भाषी क्षेत्र को आंध्र राज्य में मिलाकर एक और नए राज्य आंध्र प्रदेश की स्थापना की। उसी प्रकार मध्य भारत राज्य, विंध्य प्रदेश राज्य और भोपाल राज्य को मिलाकर एक नया प्रदेश मध्य प्रदेश बनाया गया। एक नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश का गठन किया गया। इसके लिए विंध्य प्रदेश को, मध्य भारत को और भोपाल को इनको मिलाया गया और मध्य प्रदेश का ये राज्य अस्तित्व में आया। केरल के लिए त्रावणकोर को, मालाबार को और कासरगोड को मिलाकर केरल राज्य बनाया गया। पुनः सौराष्ट्र और कच्छ राज्य को बॉम्बे राज्य में, कुर्ग राज्य को मैसूर में, पटियाला और पूर्वी पंजाब को पंजाब राज्य में और अजमेर को राजस्थान में विलय कर दिया गया। मैंने आपको कल बताया था कि भारत में जब एबीसीडी वाली कैटेगरी थी तो कुल 29 राज्य थे। कितने राज्य थे? 29। तो 29 राज्य से हम लोग कहाँ आ गए? 14 राज्यों में। तो स्वाभाविक सी बात है कई सारे राज्यों को दूसरे राज्यों में मिलाया गया होगा। बात समझ में आ रही है? 29 राज्य के आधे हो गए, 29 राज्य से 14 राज्य हो गए, तो कई सारे राज्यों को एक दूसरे राज्य में मिला दिया गया। तो ऐसे ही बॉम्बे में या बंबई जो राज्य था उस समय महाराष्ट्र गुजरात नहीं था, तो बंबई में सौराष्ट्र और कच्छ का इलाका मिला दिया। कुर्ग जो था कर्नाटक में वो मैसूर राज्य में मिला दिया गया, तब कर्नाटक को मैसूर ही कहते थे। और पटियाला और पूर्वी पंजाब को पंजाब राज्य में मिलाया और अजमेर को राजस्थान में मिला दिया। इसके अलावा इस अधिनियम द्वारा नए संघ शासित प्रदेश जैसे लक्षद्वीप, मिनिकॉय और अमीन द्वीप द्वीपों का सृजन करके मद्रास राज्य से अलग करके एक लक्षद्वीप समूह नाम का केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। तो ये आप क्या देख रहे हो, मैं आपको बता रहा हूं किस प्रकार से भारत में आगे राज्यों का गठन हुआ, नए नए राज्य, नए नए केंद्र शासित प्रदेश बने। 1956 के बाद, अब 1956 तक तो हम लोगों ने, मैंने आपसे कहा चौदह राज्य, फिर एक बार बता रहा हूं, और छह केंद्र शासित प्रदेश, ये 1956 का मामला। लेकिन हम रुके नहीं, 1956 के बाद भी भारत में कई सारे केंद्र शासित प्रदेशों का, कई सारे नए राज्यों का गठन किया गया। तो कैसे?
1956 में जो व्यापक स्तर पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ था, उसके बावजूद भारत में राजनीतिक मानचित्र में व्यापक विभेदता और राजनीतिक दबाव के चलते परिवर्तन की आवश्यकता महसूस की गई। दरअसल सबको लगने लगा था कि 1956 में जो भारत में इतना बड़ा परिवर्तन हुआ, इतने सारे राज्य आ गए, इतने सारे केंद्र शासित प्रदेश आ गए, तो शायद भविष्य में और ज्यादा राज्यों की जरूरत नहीं पड़ेगी और ज्यादा राज्य बनाने नहीं पड़ेंगे। लेकिन विभिन्न कारणों से, विभिन्न कारणों से जैसे यहाँ पर भारत का जो राजनीतिक व्यापक मानचित्र है उसमें बहुत सारी व्यापक विभेदता थी, राजनीतिक दबाव था, इसके चलते और ज्यादा परिवर्तन करने की आवश्यकता महसूस हुई। भाषा या सांस्कृतिक एकरूपता और अन्य कारणों के चलते दूसरे राज्यों से और भी ज्यादा राज्यों से दूसरे अन्य राज्यों से दूसरे राज्यों की मांग उठने लगी। तो हमें 1956 के बाद भी समय-समय पर नए-नए राज्य बनाने पड़े। कब कब कौन-कौन सा राज्य बनाया गया, यहां से क्वेश्चन पहले भी यूपीएससी में आया हुआ है। भारत में कब किस समय किस राज्य का गठन किया गया, ये क्वेश्चन आया हुआ है, आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले देखो 1960 में भारत में जो बंबई राज्य था उसमें दो भाषा बोलने वाले लोग रहते थे। इस राज्य में गुजराती बोलने वाले लोग भी रहते थे, द्विभाषी राज्य था, यहाँ गुजराती बोलने वाले लोग भी रहते थे और यहाँ मराठी बोलने वाले लोग भी रहते थे। अब एक राज्य में दो भाषा बोलने वाले लोग रहते थे, तो यहाँ ये मांग की गई कि गुजराती बोलने वालों को मराठी बोलने वालों से अलग किया जाए, गुजराती भाषा वालों का अलग राज्य बनाया जाए। तो 1960 में बंबई को दो भागों में बांट दिया गया। एक मराठी भाषा बोलने वालों का राज्य जो महाराष्ट्र के नाम से जाना गया और दूसरा गुजराती भाषा बोलने वालों का राज्य जिसे गुजरात के नाम से जाना गया। तो गुजराती भाषा बोलने और मराठी भाषा बोलने वालों के दो राज्य हो गए एक राज्य से। बंबई पहले गुजरात महाराष्ट्र सब मिला के बंबई था, तो यहाँ महाराष्ट्र बन गया और एक गुजरात बन गया। फिर 1960 में भारत में एक राज्य और आ गया। 14 तक तो मैं आपको बता ही चुका था, ये पहले आप देखो, फिर उसके बाद गुजरात बना, तो 15वां राज्य जो भारत का था वो 15वां राज्य हमारा गुजरात हो गया। ठीक है, आप क्रम से जोड़ते जाएंगे तो आप देखेंगे कि संख्या जो है बढ़ती जाएगी और भारत में राज्यों की जो संख्या है वो बढ़ते बढ़ते 28 तक कैसे आएगी।
फिर गुजरात जो है भारतीय संघ का पंद्रहवां राज्य बन गया। दादर नगर और दादर और नागर हवेली आपको पता है पुर्तगालियों के पास था। 1954 में यह स्वतंत्र हो गया। इससे पहले दादर और नागर हवेली में पुर्तगाल का शासन था। आप वैसे भी जानते हैं कि भारत के पश्चिमी उस इलाके में बहुत सालों से पुर्तगाल राज कर रहा था। गोवा, दमन दीव, दादर नगर हवेली, ये इलाका पुर्तगालियों के पास रहा था। गोवा की बात जहां तक हम करते हैं तो 1510 में गोवा पुर्तगालियों के पास आ गया था। 1510 से लेकर तो भारत की आजादी के बाद तक 1961 तक पुर्तगालियों के पास में था गोवा। 1961 तक गोवा पर कब्जा करके उन्होंने रखा था। तो यहाँ पुर्तगाल का शासन था। 1961 तक यहाँ पर लोगों द्वारा स्वयं चुना गया प्रशासन चलता रहा। फिर हमने दसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1961 पास किया और हमने दादर और नागर हवेली को एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया। फाइनली ये यूनियन टेरिटरी बन गया। फिर गोवा, दमन और दीव, दादर नगर हवेली और के बाद आगे क्या हुआ, 1961 में हमें पुलिस कार्यवाही करनी पड़ी थी, आपको पता है, गोवा के लिए। पुलिस कार्यवाही के माध्यम से गोवा, दमन और दीव को अधिग्रहित किया गया और बारहवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के द्वारा इन्हें भी यूनियन टेरिटरी या केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। तो भारत में गोवा, दमन, दीव, दादर नगर हवेली, ये सारे क्या बन गए? ये सारे भारत में केंद्र शासित प्रदेश बन गए, यूनियन टेरिटरी बन गए। लेकिन गोवा को बाद में राज्य बनाया गया। 1987 में, उन्नीस सौ सतासी में गोवा को एक पूर्ण राज्य बना दिया गया। इसी तरह दमन और दीव को भी एक अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। तो पहले मैंने आपको बताया कि भारत में गोवा जो है एक केंद्र शासित प्रदेश था, इसको पुलिस कार्यवाही के द्वारा अधिग्रहित किया गया और बाद में 1987, 1987 में आप सभी को पता है कि गोवा को हमने भारत का, आगे बताऊंगा मैं कि भारत का जो है ये एक राज्य बना था, 25वां राज्य बना था। गोवा भारत का ट्वेंटी फिफ्थ स्टेट बना आगे जाकर। अब बात करते हैं पुदुचेरी की। पुर्तगाल का मामला खत्म, पुर्तगाल के पास जो था वो सब ले लिया। पुदुचेरी किसके पास था? पुदुचेरी फ्रांसीसियों के पास था, ठीक है, ये फ्रांस के पास था, यहाँ पर फ्रांस का आधिपत्य था। तो पुदुचेरी का क्षेत्र पूर्व फ्रांसीसी गठन का स्वरूप का था, जिसे भारत में पुदुचेरी, कराईकल, माहे और यनम के रूप से जाना गया। आपको पता है कि पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश में कराईकल भी आता है, माहे भी आता है, यनम भी आता है, ये सब मिला के एक पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश बनता है। तो इस सबको मिला के हमने क्या किया, पुदुचेरी बनाया। हालांकि फ्रांस से 1954 में फ्रांस ने इसे भारत के सुपुर्द कर दिया था।
तो 54 में हमारे पास पुदुचेरी फ्रांस के पास से आ चुका था। इस तरह उन्नीस सौ बासठ तक इसका प्रशासन एक अधिग्रहित क्षेत्र की तरह हम लोग चलाते रहे। चौदहवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा इसे हमने यूनियन टेरिटरी बना दिया, संघ शासित प्रदेश बना दिया और आज भी भारत में पुदुचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश के तरह ही काम कर रहा है। ठीक है, अब आइए नागालैंड की बात करें। नागालैंड भारत का एक उत्तर पूर्वी राज्य है। अरुणाचल प्रदेश आप देखेंगे तो अरुणाचल प्रदेश के नीचे नागालैंड और मणिपुर के ऊपर, तो अरुणाचल और मणिपुर के बीच का एक राज्य है। खास करके नागा जनजातियों के लिए जाना जाता है। यहाँ पर एक जनजाति आपको मिलेगी नागा। हालांकि नागा जनजातियां भारत में भी मिलेगी और म्यांमार के कुछ हिस्से में भी, सरहद के उस पार म्यांमार में भी आपको नागा जनजातियां मिलेंगी। और ये पूरा इलाका मिला के वो बहुत समय से ग्रेटर नागालैंड की मांग करते रहे हैं। वो चाहते हैं कि नागा जनजातियों का एक बहुत बड़ा अपना इलाका हो ग्रेटर नागालैंड के नाम से। तो नागालैंड में क्या हुआ, 1963 में नागा पहाड़ियों और असम के बाहर के तुएनसांग क्षेत्रों को मिलाकर नागालैंड राज्य का गठन किया गया। तो नागालैंड भारत में 1963 में ही एक राज्य बन गया था, है ना। तो आपको पता होगा नागालैंड पहले ही राज्य बन गया था, बहुत पहले। यूपीएससी में एक बार क्वेश्चन यहाँ से आया भी था, तो कई सारे बच्चों ने उसमें सीक्वेंस पूछा था कि कौन सा कब राज्य बना, तो उनका एक कॉमन सेंस ये कह रहा था कि नागालैंड तो उत्तर पूर्वी राज्य, शायद ही बहुत बाद में जाके राज्य बना होगा, लेकिन नागालैंड भारत के कई सारे राज्यों से पहले एक राज्य के रूप में गठित हो चुका था 1963 में। ये हमारा सोलहवां राज्य था, पंद्रहवां गुजरात, सोलहवां राज्य भारत का बना नागालैंड। ऐसा किया गया था नागा आंदोलनकारियों की मांगों की संतुष्टि के लिए। हालांकि नागालैंड को भारतीय संघ के सोलहवें राज्य का दर्जा देने से पहले 1961 में असम के राज्यपाल के नियंत्रण में इसको रखा गया। तो ये भारत का सोलहवां राज्य था, सिक्सटींथ स्टेट ऑफ इंडिया। पंद्रहवां गुजरात, सोलहवां नागालैंड। फिर इसके बाद हमने कुछ और राज्य बनाए, हरियाणा, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश। 1966 में पंजाब राज्य से हमने एक और राज्य बनाया। एक्चुअली पंजाब में कुछ लोग ऐसे थे जो पंजाबी बोलते हैं और कुछ लोग जो हिंदी बोलते थे। तो एक मांग ये थी कि पंजाब में हिंदी बोलने वालों का एक अलग राज्य बनाया जाए।
तो हमने क्या किया, पंजाब से एक इलाका अलग किया जो हिंदी बोलने वालों का था और एक नया राज्य का गठन किया हरियाणा के नाम से। तो हमारे देश का सत्रहवां राज्य बना हरियाणा। 1966 में पंजाब से अलग करके इसको राज्य बनाया और इनके बीच में लड़ाई हो गई चंडीगढ़ को लेकर, क्योंकि चंडीगढ़ आपको पता है कि एक विकसित शहर है, तो राजधानी को लेकर दोनों के बीच विवाद हो गया। पंजाब चाहता था कि चंडीगढ़ उसकी राजधानी बने, पंजाब में रहे। हरियाणा चाहता था कि चंडीगढ़ उसके पास में रहे, उसकी राजधानी बने। तो जब पंजाब से हरियाणा को अलग किया गया, उसी समय चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। क्योंकि आपको पता है कि आज भी भारत में चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश है। चंडीगढ़ पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी है। और ये ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि दोनों में चंडीगढ़ को लेकर विवाद, ऐसा कई बार होता है। जब बंबई से गुजरात को अलग किया गया तो बंबई को लेकर विवाद हुआ। गुजरात भी चाहता था कि बंबई उसकी राजधानी बने और महाराष्ट्र भी चाहता था कि बंबई उसकी राजधानी बने। अभी हाल ही में ऐसा एक विवाद आपने देखा होगा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच में। जब आंध्र प्रदेश से तेलंगाना को अलग किया गया तो हैदराबाद को लेकर विवाद था। आंध्र प्रदेश अपनी राजधानी हैदराबाद को चाहता था और तेलंगाना भी अपनी राजधानी हैदराबाद को चाहता था। तो कुछ समय तक दोनों की कॉमन राजधानी रखी गई थी, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों के हैदराबाद। अब आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती को बनाया गया है। तो विवाद इस प्रकार के हमेशा जब भी कोई राज्य का विभाजन होता है तो होता रहता है, ठीक है। अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का गठन किया गया। इसके बाद सिखों के लिए पृथक सिंह गृह राज्य की मांग उठने लगी। यह मांग अकाली दल के नेता मास्टर तारा सिंह के नेतृत्व में उठी। आपको पता है कि पंजाब में बहुत समय तक एक आंदोलन चला है खालिस्तान को लेकर, एक अलग पंजाब को लेकर, सिखों के लिए एक अलग देश को लेकर, बहुत सारे विवाद उससे जुड़े हैं। फिर शाह आयोग की सिफारिश पर पंजाबी भाषी क्षेत्र को पंजाब राज्य और हिंदी भाषी क्षेत्र को हरियाणा के रूप में राज्य के रूप में स्थापित किया गया। और हिमाचल प्रदेश जो इससे लगा हुआ था, हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया। तो पंजाब से हरियाणा एक नया राज्य बना दिया गया और हिमाचल प्रदेश को एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। लेकिन 1971 में हिमाचल प्रदेश को यूनियन टेरिटरी से पूरा राज्य बना दिया। भारत का 18वां राज्य। हम लोग देखो कैसे एक एक करके क्रम से आगे बढ़ रहे हैं। हमने देखा कि भारत का 15वां राज्य जो था वो गुजरात था, 16वां राज्य जो था वो नागालैंड था। सत्रहवां राज्य जो था वो हरियाणा है और अठारहवां राज्य जो है भारत का वो वो हिमाचल प्रदेश है। 1971 में यूनियन टेरिटरी हिमाचल प्रदेश को, केंद्र शासित प्रदेश हिमाचल प्रदेश को एक राज्य का दर्जा दिया गया, तो 1971 से यह भी राज्य बन गया। उसके अगले साल भारत में आए तीन और नए राज्य, मतलब 18 के बाद 19, 20, 21। 1972 में पूर्वोत्तर भारत के राजनीतिक मानचित्र में व्यापक परिवर्तन किए गए। मणिपुर जो केंद्र शासित प्रदेश था और त्रिपुरा और मेघालय, इन सभी को राज्य का दर्जा दिया गया। तो एक साथ भारत के तीन राज्य आए, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय। 18 के बाद 19, 20, 21 और साल था 1972। इसके अलावा दो और केंद्र शासित प्रदेश जैसे मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, वो भी अस्तित्व में आए। तो न सिर्फ मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय बना, बल्कि मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश को यूनियन टेरिटरी भी साथ साथ बनाया। तब ये भी राज्य नहीं थे। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश भी तब भारत में केंद्र शासित प्रदेश थे, राज्य नहीं थे। इसके साथ ही भारत में राज्यों की संख्या 21 हो गई। अब आप समझ गए होंगे, मणिपुर 19वां, त्रिपुरा 20वां और मेघालय भारत का 21वां राज्य बना 1972 में। 22वें संविधान संशोधन अधिनियम 1969 के द्वारा मेघालय को स्वायत्त शासी राज्य बनाया गया। यह असम में उपराज्य के रूप में भी जाना जाता था, जिसका अपना मंत्री परिषद हुआ करता था। हालांकि यह मेघालय के लोगों की महत्वाकांक्षा की पूर्ति नहीं कर पाया। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश संघ शासित प्रदेश को असम क्षेत्र से अलग कर दिया गया, बाद में इनको भी राज्य बनाया। तो हम लोग कहां तक आ गए हैं? 21 राज्य तक हम लोग आ चुके हैं। अब सिक्किम की बात करते हैं। तब तक सिक्किम भारत का एक राज्य नहीं था। 1947 तक, जब तक अंग्रेज भारत रहे, मैं आपको सिक्किम की हिस्ट्री बताऊं तो 1947 तक सिक्किम कहां आपने देखा होगा कि भारत में एक बहुत ही छोटा सा स्टेट है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य माना जाता है। पश्चिम बंगाल के ऊपर एक अंगूठे के रूप में आपको छोटा सा राज्य दिखाई देगा, जिसके एक तरफ नेपाल है और दूसरी तरफ भूटान है। नेपाल और भूटान के बीच में एक छोटा सा राज्य सिक्किम। 1947 तक सिक्किम भारत का एक शाही राज्य था, मतलब यहाँ राजतंत्र था और यहाँ चोग्याल नाम के एक शासक का शासन हुआ करता था, तो ये राजतंत्र वाला मामला यहाँ पर चलता था। 1947 में जब अंग्रेजी राज खत्म हुआ, जब अंग्रेज चले गए, भारत आजाद हो गया, तो उसके बाद सिक्किम को भारत के द्वारा रक्षित किया गया, क्योंकि छोटा सा तो देश था, छोटा सा राज्य था।
ठीक है, अंग्रेजों के जाने के बाद सिक्किम एक प्रकार से लावारिस हो गया। छोटा सा तो मैंने कहा कि क्षेत्रफल है इसका, तो भारत के द्वारा इसको रक्षित किया गया, मतलब इसकी रक्षा वगैरह सब भारत ने संभाल ली। भारत सरकार ने इसके रक्षा, विदेशी मामले और संचार का उत्तरदायित्व ले लिया। तो कुल मिला के भारत के एक प्रकार से अधीन ही हो गया, क्योंकि रक्षा, विदेशी मामले, इसके संचार के मामले भारत सरकार के पास थे, तो भारत सरकार ही इसका ये जो महत्वपूर्ण दायित्व है वो संभाल रही थी। 1974 में सिक्किम ने भारत के प्रति अपनी इच्छा दर्शाई। अब जैसे जैसे समय बीता, 1974 में, 1947 के बाद से लेके 1974 तक तो ये सब ऐसा ही चलता रहा, चोग्याल का शासन चलाता चलता रहा। लेकिन 1974 में सिक्किम की तरफ से कुछ हमें ऐसी उम्मीद दिखाई दी कि सिक्किम जो है वो भारत में शामिल होना चाहता है, कहीं ना कहीं भारत के साथ जुड़ना चाहता है। तो हमने संसद ने, हमारी संसद ने 35वां संविधान संशोधन अधिनियम 1974 को लागू किया और सिक्किम को भारत के एक संबद्ध राज्य का दर्जा दिया, मतलब भारत से जुड़ा हुआ कि अब सिक्किम भी भारत का एक हिस्सा है, एक संबद्ध राज्य के रूप में, एक एसोसिएट स्टेट के रूप में सिक्किम अब भारत में जुड़ गया। पूरी तरह नहीं हुआ, पूरी तरह से भारत में शामिल नहीं हुआ, बाकी राज्यों की तरह शामिल नहीं हुआ, एक संबद्ध राज्य के रूप में शामिल हुआ। इसके लिए बाकायदा हमको 35वां संविधान संशोधन करना पड़ा भारत के संविधान में, और इसके लिए हमने एक नया अनुच्छेद जोड़ा संविधान में, दो क, दो तो मैंने कल आपको बताया था ना, दो क जोड़ा गया और एक नई अनुसूची जोड़ी गई, 10वीं अनुसूची। संविधान की 9 अनुसूचियां तो आपको पहले ही पता है, इस समय तक हो चुकी थी। अब एक नई अनुसूची संविधान में और जोड़ी गई, 10वीं अनुसूची, और सिक्किम के प्रावधान किए गए, विशेष दर्जे दिए गए उसको एक प्रकार से। तो सिक्किम भारत में पूरी तरह शामिल नहीं हुआ, एक संबद्ध राज्य के रूप में आ गया। अब कई सारे बच्चे कहते हैं कि सर 10वीं अनुसूची तो हमने दल बदल के लिए पढ़ी है। कई सारे स्टूडेंट्स का ये कहना है कि सर दल बदल कानून की अनुसूची भी तो 10वीं है ना। तो मैं आपको बता दूं कि पहले 10वीं अनुसूची सिक्किम के लिए ऐड हुई थी, लेकिन इसको खत्म कर दिया गया। इसलिए 1985 में जब दल बदल कानून हुआ तो ये 10वीं अनुसूची बन गया। अगर सिक्किम वाली अनुसूची समाप्त नहीं होती तो दल बदल वाली अनुसूची आपकी 11वीं अनुसूची होती। तो 10वीं अनुसूची हमने शामिल की, एक नया अनुच्छेद 2 क शामिल किया गया और उसमें वो टर्म्स एंड कंडीशंस थी जिसके द्वारा सिक्किम भारत से जुड़ा था। लेकिन ये प्रयोग सफल नहीं हो पाया।
हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था और ये एक्सपेरिमेंट ज्यादा सफल नहीं हुआ। सिक्किम के लोगों को पूरी तरह से भारत में शामिल होना था, उन्हें चोग्याल का शासन, किसी भी तरह का राजतंत्र नहीं चाहिए था। वो भारत के बाकी राज्यों की तरह भारत में शामिल होना चाहते थे, भारत में पूरी तरह से विलय चाहते थे, मिलना चाहते थे। तो ये प्रयोग सफल नहीं हुआ और सिक्किम के लोगों की महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति यहां से हो नहीं पाई। अब सिक्किम में क्या हुआ, एक जनमत संग्रह हुआ। 1975 की बात है, सिक्किम में एक जनमत संग्रह हुआ और जनमत संग्रह किसको लेकर हुआ? जनमत संग्रह इस बात को लेकर हुआ कि चोग्याल का शासन रखना है कि समाप्त करना है। तो इस जनमत संग्रह में सिक्किम के लोगों ने बहुमत से इस पक्ष में फैसला दिया कि चोग्याल का शासन या राजतंत्र जो सिक्किम में चल रहा है वो खत्म होना चाहिए। आ गया समझ में? यहां तक क्लियर हुआ? तो क्या कर दिया गया, जनमत संग्रह के द्वारा चोग्याल के शासन को समाप्त करने के लिए सिक्किम की जनता ने खुद मत दिया और इस तरह फिर सिक्किम जो है भारत का एक अभिन्न हिस्सा बन गया। अब भारत सरकार को लगा कि सिक्किम को भारत में पूरी तरह शामिल करने का समय आ गया है, मतलब भारत में अब सिक्किम बाकी राज्यों की तरह होगा। इसके लिए संविधान में एक और संशोधन करना पड़ा, छत्तीसवां। हमारे संविधान में छत्तीसवां संविधान संशोधन किया गया 1975 में और सिक्किम को भारत का पूर्ण राज्य बना लिया गया। अब सिक्किम भारत के बाकी राज्यों की तरह राज्य बन गया और ये था हमारा 22वां राज्य। 21 तक मैं आपको बता चुका हूं, ये था भारत का 22वां राज्य। सिक्किम के राज्य बनने के साथ ही राज्यों की संख्या 22 हो गई। फिर 10वीं अनुसूची का क्या हुआ, अनुच्छेद 2 क का क्या हुआ? तो हमने इस संशोधन के द्वारा संविधान की वो जो 10वीं अनुसूची जोड़ी थी, जो अनुच्छेद 2 क और 10वीं अनुसूची जो हमने जोड़ी थी वो हमने समाप्त कर दी। तो 2 का पहले आया फिर चला गया, 10वीं अनुसूची अनुसूची संविधान में आई फिर चली गई, 9 थी फिर 9 हो गई। और 1974 के 35वें संविधान संशोधन के द्वारा इन्हें जोड़ा गया था, 36वें के द्वारा इन्हें समाप्त कर दिया गया। बस याद रखना इतना कि कभी 35वें संविधान संशोधन ने संविधान में 10वीं अनुसूची जोड़ी थी जो फिर चली गई 36वें से, और 52वें संविधान संशोधन से 10वीं अनुसूची दल बदल के रूप में फिर लौट आई। इसी के साथ संविधान की पहली और चौथी अनुसूची में भी संशोधन किया गया और एक नया अनुच्छेद संविधान में जोड़ा गया 371 च।
मैंने आपको बताया है कि हमारे संविधान का जो भाग 21 है, भाग 21 में अनुच्छेद 371 जो है वो कई राज्यों के लिए विशेष प्रावधान करता है। उनमें से एक राज्य भारत का सिक्किम भी है। आ गया समझ में कि नहीं? Is that clear? उन राज्यों में से एक राज्य सिक्किम भी है। इसमें क्या है, इस अनुच्छेद में सिक्किम के प्रशासन के लिए कुछ विशेष प्रावधानों की व्यवस्था की गई है। और मैंने आपसे कहा कि अनुच्छेद दो का और दसवीं अनुसूची को छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हटा गए, हटा दिया। कहां तक आ गए हम लोग? कितने राज्य हो गए? राज्य हो गए बाईस। बाईस राज्यों तक आप और हम लोग आ चुके हैं। अब आगे क्या हुआ? आगे की स्टोरी ऐसी है कि भारत में 1987 में तीन और राज्य जुड़े। तेईसवां राज्य बना मिजोरम, चौबीसवां राज्य बना अरुणाचल प्रदेश और भारत का पच्चीसवां राज्य आप सभी का पसंदीदा गोवा। पच्चीसवां राज्य जो है भारत का गोवा बन गया। तो 25 राज्य भारत में इस तरीके से यहां तक 1987 तक हो गए। सिक्किम का मामला भी आपको समझ में आ गया होगा। तो उन्नीस सौ सतासी में भारत के संघ में तीन नए राज्य मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा को 23, 24, 25वें राज्य के रूप में जोड़ा गया। इसी के साथ संघ शासित प्रदेश मिजोरम को पूर्ण राज्य बनाया गया, क्योंकि मिजोरम पहले यूनियन टेरिटरी था, ये पूरा राज्य हो गया। 1986 में एक समझौते के आधार पर इसका निर्माण हुआ, जिस पर भारत सरकार और मिजो नेशनल फ्रंट ने हस्ताक्षर किए थे। तो दो दशक से ज्यादा लंबे समय से चले आ रहे राजद्रोह को भी इससे समाप्त कर दिया गया। अरुणाचल प्रदेश को 1972 में यूनियन टेरिटरी बनाया गया था और अब अरुणाचल प्रदेश भी एक राज्य बन गया। आपको पता है कि अरुणाचल प्रदेश भारत का एक तेईस जो है चौबीसवां राज्य बना आगे जाकर। फिर गोवा, गोवा को दमन और दीव से अलग करके गोवा एक राज्य बन गया। दमन दीव केंद्र शासित प्रदेश बने रहे तो 25 हो गए। फिर सन 2000 की बात है, भारत में तीन और राज्य आए। सन 2000 में हमने तीन और राज्य बनाए। <laughs> एक क्वेश्चन है अमन जैन का कि सर अनुसूची का संविधान निर्माण में क्या महत्व है? आप में से भी कई लोगों को क्या ऐसा लगता है या क्या आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में जो अनुसूचियां हैं इनका क्या महत्व है या अनुसूचियों की जरूरत क्या है? जब हम सब, जब वो संविधान का भाग है तो संविधान में ही क्यों नहीं लिख दिया गया?
तो इसका आंसर ये है कि चूंकि भारत का संविधान वैसे ही बहुत बड़ा है, दुनिया का सबसे बड़ा संविधान वो तब भी था, आज भी है, तो कुछ बातें ऐसी हैं जो कि डिटेल में संविधान में लिखने से बचा गया और उन चीजों को संविधान से अलग से लिख के और जोड़ दिया गया, नहीं तो ये संविधान और ज्यादा बड़ा हो जा और ज्यादा विस्तृत हो जाता। सोचिए कि जैसे हमारे यहाँ पर मैंने आपको बताया दूसरी अनुसूची में वेतन भत्तों की बात की गई कुछ पदाधिकारियों के, तीसरी अनुसूची में शपथ का फॉर्मेट दिया गया है। अगर ये शपथ के फॉर्मेट वगैरह ये सब भी संविधान में लिख दोगे तो संविधान कितना बड़ा हो जाएगा। और तो कुछ चीजें ऐसी हैं जिन्हें डिटेल में लिखने की जरूरत थी और उनसे शायद हमारा संविधान और विस्तृत हो जाता, उनको अलग से लिख के हमने संविधान में शामिल किया है अनुसूचियों के रूप में। समझ में आ रही मेरी बात? जो चीज संविधान में लिखी गई है उन्हीं चीजों को एक्सप्लेन करने के लिए, उन्हीं चीजों को डिटेल में लिखने के लिए, उनसे जुड़े हुए विस्तृत प्रावधानों को लिखने के लिए अनुसूचियां बनाई गई है। अनुसूचियां संविधान ही है, संविधान का भाग है, संविधान के संशोधन के द्वारा ही अनुसूचियों में संशोधन संभव है, लेकिन वो क्यों लाई गई है ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, is that clear? तो अब 2000 में तीन नए राज्य आए। छत्तीसगढ़ भारत का 26वां राज्य बना, उत्तराखंड भारत का 27वां राज्य बना और झारखंड भारत का 28वां राज्य बना। 25 के बाद उन्नीस सौ सत्तासी में तीन राज्य जुड़े थे और 2000 में तीन और राज्य जोड़े गए। और वो नए राज्य कौन से हैं? वो नए राज्य हैं छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड। तो 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ बनाया गया, उत्तर प्रदेश से अलग करके उत्तराखंड बनाया गया और बिहार से अलग करके झारखंड बनाया गया। और इस प्रकार से 26, 27 और 28 तक हम लोग आ गए सन 2000 तक। 2000 से लेके 2014 तक भारत में 28 राज्य थे। उस समय 28 राज्य 7 केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे। अब 2014 में क्या हुआ, आंध्र प्रदेश से तेलंगाना की मांग काफी पुरानी थी, तो आंध्र प्रदेश से 2014 में तेलंगाना राज्य को अलग किया गया। आंध्र प्रदेश का कुछ भूभाग तोड़ा गया और भारत का 29वां राज्य अस्तित्व में आया। आंध्र प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन ने भारत में भाषा के आधार पर पहले राज्य का निर्माण किया था आंध्र प्रदेश का, जिसमें तमिलनाडु के तेलुगु भाषी क्षेत्र भी शामिल किए गए थे। तो तेलंगाना की मांग यहां से उठी और तेलंगाना एक नया राज्य बन गया।
कुरनूल आंध्र प्रदेश राज्य की राजधानी थी, जबकि गुंटूर में राज्य का उच्च न्यायालय स्थापित था। 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा हैदराबाद राज्य के तेलुगु भाषी क्षेत्रों को आंध्र प्रदेश में मिलाया गया और एक बृहत्तर आंध्र प्रदेश की स्थापना हुई, जिसकी राजधानी हैदराबाद बनाई गई। फिर 2014 में आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में दो भागों में इस राज्य को हमने बांट दिया। तो ये हो गए 29 राज्य। कितने हो गए? 29। फिर अभी आपको पता है कि लेटेस्ट में जम्मू कश्मीर का मामला, जब भारत में 370 में परिवर्तन किया गया, संशोधन किया गया और जम्मू कश्मीर के विशेष राज्य के दर्जे को हटा के उसको राज्य से केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, तो राज्यों की संख्या में एक कमी हो गई और 29 राज्य के 28 राज्य हो गए। जम्मू कश्मीर के जाने के बाद 29 राज्यों से संख्या आ गई 28 पर। जम्मू और कश्मीर और लद्दाख का मामला आपको पता है कि जम्मू कश्मीर संघीय क्षेत्र बनाया गया, केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, तो पूर्व के जम्मू कश्मीर राज्य के सारे जिले इसमें शामिल हैं, कारगिल और लेह जिलों को छोड़कर। जो कारगिल और लेह जिले हैं उनको लद्दाख के यूनियन टेरिटरी या लद्दाख के संघ प्रशासित क्षेत्र में शामिल किया गया। तो इस प्रकार से भारत में 29 राज्य का एक राज्य और कम हो गया, 28 हो गए और दो यूनियन टेरिटरी बढ़ गए। पहले 7 केंद्र शासित प्रदेश थे, इसके बाद 9 हो गए, तो भारत में 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हो गए। अब आपको पता होगा कि वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश क्षेत्रफल में, इससे पहले तक भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश, सबसे छोटा, सॉरी, सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप था और सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह था। लेकिन जब जम्मू कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बनाया तो आज भारत का सबसे बड़ा यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर है और दूसरे नंबर पर लद्दाख आता है। दूसरा सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है और तीसरा सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार है, है ना। तो ये दो, अब यहां पर मैंने आपको बताया कि राज्य तो हो गए 28, लेकिन यूनियन टेरिटरी हो गए 9, 9 केंद्र शासित प्रदेश हो गए। तो पिछले 2020 में आपको पता होगा कि सरकार ने क्या किया, दमन दीव और दादर नगर हवेली को मिला के एक कर दिया। दमन दीव एक अलग यूनियन टेरिटरी था, दादरा और नागर हवेली अलग यूनियन टेरिटरी था, अब ये एक हो गया तो एक यूनियन टेरिटरी कम हो गया। तो इसलिए भारत में वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हो गए। ये मामला समझ में आया सभी को?
Is that clear? इस प्रकार राज्यों की और संघ शासित क्षेत्रों की संख्या 1956 में जो 14 और 6 थी वो अब बढ़कर 28 और 8 हो गई। इस बीच मैंने आपको बताया कि कई सारे यूनियन टेरिटरी को राज्य बनाया गया, कई सारे राज्यों को तोड़कर नए राज्य बनाए गए, तो राज्य डबल हो गए, 14 के 28 राज्य हो गए और 6 केंद्र शासित प्रदेश के 8 हो गए। हालांकि परिवर्तन सिर्फ यही नहीं हुआ, नामों में भी परिवर्तन हुआ। समय समय पर भारत में, चूंकि मैंने आपको बताया था ना फिदा वाला फॉर्मूला, अनुच्छेद 3 संसद को यह शक्ति देता है कि वो किसी राज्य के नाम में भी परिवर्तन कर सकती है, alter the name of any state. तो समय समय पर हमारी संसद ने राज्यों के नामों में भी परिवर्तन किए हैं। कैसे? कुछ राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों के नामों में भी परिवर्तन किया गया। संयुक्त प्रांत वो पहला राज्य था जिसका नाम बदला गया। आपने पढ़ा होगा कि जब हमारे देश में आजादी का संघर्ष चल रहा था तो आजादी के संघर्ष के समय में भारत में संयुक्त प्रांत का नाम मिलेगा आपको बार बार, उत्तर प्रदेश नहीं मिलेगा। तब उत्तर प्रदेश का जो ये राज्य है संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था और संयुक्त प्रांत का नाम बदला गया ये 1950 में। ये वो पहला राज्य है भारत का जिसका नाम बदला गया, ये फैक्ट याद रखना। भारत का पहला राज्य जिसका नाम बदला गया आजादी के बाद तो वो संयुक्त प्रांत है जिसका नाम बदल के 1950 में उत्तर प्रदेश कर दिया गया। ठीक है। फिर मद्रास, हमारे यहाँ पर मद्रास चलता था 1969 तक। मद्रास का नाम बदल के तमिलनाडु किया गया। आज जो आप तमिलनाडु राज्य देख रहे हो, पहले ये मद्रास के नाम से जाना जाता था, 69 के बाद ही तमिलनाडु बना है। 1973 तक मैसूर नाम से जाना जाता था वो राज्य जो आज कर्नाटक के नाम से जाना जाता है। ये सीक्वेंस भी याद रख लेना। जब आप टीपू सुल्तान पढ़ते हो, जब आप हैदर अली पढ़ते हो, तो आपने देखा होगा कि मैसूर का राज्य था। मैसूर, आंग्ल मैसूर युद्ध पढ़ते हैं हम लोग, है ना। आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद मैसूर को हरा के सहायक संधि की गई, मैसूर को हड़प लिया गया और इस प्रकार से मैसूर ही आपको हमेशा दिखाई देता है। मैसूर 1950 में संविधान लागू होने के बाद भी ये मैसूर ही था।
तो 1973 में मैसूर का नाम चेंज किया गया और इसका नाम रख दिया गया कर्नाटक। इसी साल लक्कादीव, मिनिकाय और अमीन दीव का नाम भी बदल दिया गया और 1973 से ये लक्षद्वीप के नाम से जाना जाता है, जो हमारा एक यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप भी पहले किस नाम से जाना जाता था? लक्कादीव, मिनिकॉय, अमीन दीव, क्योंकि ये सारे द्वीप हैं, यहाँ पे मिलेंगे आपको। उन्नीस सौ बानवे में दिल्ली, जो हमारा एक यूनियन टेरिटरी के साथ साथ हमारी राजधानी भी है, इसका नाम बदल के एनसीआर कर दिया गया, national capital region NCR Delhi. 1992 से आप सभी जानते हैं कि ये एक नेशनल कैपिटल रीजन के नाम से जाना जाता है और बिना पूर्ण राज्य का दर्जा दिया, इसको अभी भी पूर्ण राज्य का दर्जा दिया नहीं गया है। तो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट, उनहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा 1991 में ऐसा किया गया था। फिर 2006 में चूंकि उत्तराखंड बनाया गया था, आपको पता है कि उत्तरांचल सन 2000 में यूपी से अलग करके एक राज्य बनाया गया, भारत का 27वां राज्य उत्तरांचल। उत्तरांचल का नाम बदल के उत्तराखंड कर दिया गया, यूके कर दिया गया। उत्तराखंड पहले ही उत्तरांचल के नाम से जाना जाता था। इसी साल पौंडीचेरी का नाम बदल के पुडुचेरी किया है, पुदुचेरी। पौंडीचेरी का नाम बदल के हमने 2006 में पुदुचेरी कर दिया। तो नाम परिवर्तन ऐसे हुआ। 2011 में हमने उड़ीसा का नाम बदलकर ओडिशा कर दिया, है ना, उड़ीसा का ओडिशा हो गया। और जो भाषा है उड़िया, उड़िया भाषा को अब ओडिशी कहा जाता है। भाषा का नाम क्या हो गया? भाषा का नाम भी उड़िया नहीं है, अब उड़िया की जगह ओडिशी चलता है। तो 2011 में उड़ीसा का नाम बदल के ओडिशा किया गया। शेक्सपियर ने कहा है व्हाट्स इन द नेम, नाम में क्या रखा है, लेकिन नाम में बहुत कुछ रखा हो। हमारे यहाँ पर हालांकि नाम में बदल परिवर्तन करना बहुत मुश्किल नहीं है। संसद किसी भी राज्य के नाम में परिवर्तन कर सकती चुटकी बजा के। हालांकि राज्य से पूछा जाता है, लेकिन राज्य का मत बाध्यकारी नहीं होता, राज्य चाहे ना चाहे नाम बदल सकते हैं। तो ये एक और नाम परिवर्तन हमारे यहाँ उड़ीसा का ओडिशा। तो इस प्रकार से आपने देखा कि भाग एक हमारा ये पूरा हुआ। अब हम भाग दो शुरू करने जा रहे हैं, नागरिकता। मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा डीप में कोई क्वेश्चन यहां से बनेगा। जो कुछ भी क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं, जितना भी आपसे पूछा जा सकता है, वो मैंने आपको सब बताया। एक चीज और रह गई जो आपको पता होना चाहिए।
और वो है नए राज्यों के निर्माण के। भाई अभी भी भारत में आपको पता है कि कई सारे, अभी भी भारत में कई सारे नए राज्यों की मांग आज भी है। तो नए राज्यों की जो मांगे हैं उसके पक्ष और विपक्ष में तर्क, थोड़ा सा आराम से बैठ के सोचिएगा कि भारत में नए राज्य बनाए जाने, क्योंकि 28 राज्य हो चुके हैं, क्या भारत में और राज्य बनाए जाने चाहिए? बनाए जाने चाहिए तो क्यों? क्या तर्क क्या है पक्ष में कि हाँ बनाए जाने चाहिए? नहीं बनाए जाने तो क्यों बना नहीं बनाए जाने चाहिए? विपक्ष में तर्क क्या है? आपको नए राज्यों के पक्ष में भी तर्क मिलेंगे और विपक्ष में भी। आज भी आपको इस पद में जैसा कि कह रहा हूं कि बहुत सारे इलाकों से आज भी नए नए राज्यों की मांग भारत में उठती रहती है। कई सारों को अपना नया राज्य चाहिए तो क्यों चाहिए और क्यों नहीं देना चाहिए, इस पर आप लोग थोड़ा सा विचार करना, नहीं तो मैं आपको बता दूंगा कि इसका पक्ष और विपक्ष में तर्क क्या हो सकता है फिलहाल के लिए। लेकिन ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं क्योंकि थोड़ी बहुत मेहनत आपको भी अपने स्तर पर करनी चाहिए, नहीं तो मैं आपको बता दूंगा कि पक्ष और विपक्ष में तर्क क्या हो सकते हैं। अब हम शुरू करने वाले हैं भाग आठ तो भाग छह, इस इस किताब का पार्ट छह और हमारे संविधान का भाग दो नागरिकता। संविधान का भाग दो नागरिकता सिटीजनशिप, ये आपको मिलेगा अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह तक। और ये वो भाग है जो पिछले कुछ समय से बहुत चर्चा में रहा। हम बार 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 न्यूज में पढ़ते हैं C A A citizenship amendment act, नागरिकता संशोधन अधिनियम। तो पिछले कुछ समय से सी ए ए के कारण केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ है भारत में, नौ नहीं है अभी। पिछले कुछ समय में हम लोग नागरिकता से जुड़े हुए बहुत सारे प्रावधानों को देख चुके हैं, काफी सारे यहाँ से विवाद हैं, काफी सारी चर्चा इसको लेकर होती रही है पिछले कुछ समय में, तो इस पर थोड़ा सा एक रोशनी डाल लेते हैं। नागरिकता वाला ये भाग समझने की कोशिश करिए, पांच से छह, सॉरी पांच से ग्यारह। नागरिकता से पहले ये समझिए कि नागरिक क्या होता है। नागरिक या जिसे आप लोग कहते हो सिटीजन, जैसे हम लोग कहते हैं ना हम भारत के नागरिक हैं, वो अमेरिका का नागरिक है, वो पाकिस्तान का नागरिक है, वो ब्रिटेन का नागरिक है। तो किसी देश का नागरिक होने का मतलब क्या होता है? आप नागरिक हो, मैं नागरिक हूं भारत का, तो क्या इसका क्या मतलब है? नागरिकता को समझने से पहले, नागरिकता को समझने से पहले नागरिक को समझना जरूरी। सिटीजन या नागरिक क्या होता है? तो देखो, किसी भी देश का, किसी भी देश का पूर्णकालिक सदस्य, पूर्णकालिक फुल टाइम मेंबर, जिसको इंग्लिश में हम कहेंगे फुल टाइम मेंबर, मतलब जन्म से लेकर मृत्यु तक वो उस देश में रहता है, उस देश के संसाधनों का उपभोग करता है, उस देश के कई सारे अधिकारों को प्राप्त करने का अधिकारी होता है, संपत्ति आदि जो आप देखते हैं, वोट देना वगैरह, ये सारे अधिकार होते हैं उसको, तो संसाधनों पर भी अधिकार होता है, अधिकार भी कई सारे प्राप्त होते हैं, उस देश के प्रति कई सारे कर्तव्य भी होते हैं उसके। ऐसा व्यक्ति नागरिक कहा जाता है। ठीक है, जैसे अमेरिका में कोई व्यक्ति, अमेरिका में कोई भारतीय जाता है, भारत से कोई व्यक्ति अमेरिका जाता है, तो वो वहां प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता, वहां पर वो चुनाव में वोट नहीं डाल सकता। या अमेरिका से कोई भारत घूमने आता है या किसी काम से आता है, जॉब कर रहा है अमेरिका वाला कोई भारत में, तो भारत में चुनाव में खड़ा नहीं हो सकता, वोट नहीं डाल सकता, भारत में वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है उसके पास। तो ये फर्क है एक नागरिक और एक विदेशी में। किसी भी देश में नागरिक और विदेशी दो तरह के लोग होते हैं, या तो उस देश के अपने लोग होते हैं या विदेशी होते हैं। तो हमारे यहाँ पर नागरिकता का मतलब मैंने आपको बताया, नागरिक किसी देश का पूर्णकालिक सदस्य होता है और इस नाते उसको कई सारे अधिकार प्राप्त होते हैं। लेकिन भारत के संविधान में कौन-कौन से अधिकार हैं या कौन-कौन से प्रावधान हैं जो सिर्फ नागरिकों से जुड़े हों? जैसे मैं आपको बताऊं, कुछ फंडामेंटल राइट्स, कुछ मौलिक अधिकार भारत के संविधान ने सिर्फ नागरिकों को दिए हैं, जैसे अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 19, 29 और 30। ये जो मौलिक अधिकार आप पढ़ते हैं ना, अनुच्छेद 15, 16, 19, 29 और 30 के, ये मौलिक अधिकार सिर्फ भारत के नागरिकों को है, विदेशियों को नहीं। कुछ आधारों पर विभेद का प्रतिषेध, लोक नियोजन में अवसर की समता, वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसी कुछ स्वतंत्रताएं, संस्कृति और शिक्षा के अधिकार 29 और 30 के, ये सिर्फ भारत के नागरिकों के लिए है, भारत के नागरिकों के अलावा विदेशियों को नहीं है। जैसे कुछ मौलिक अधिकार सबके लिए है। अनुच्छेद 14 विधि के समक्ष समता, विधियों का समान संरक्षण, ये विदेशियों के लिए भी है। अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता का अंत, अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 32, सारे विदेशियों के लिए भी है, भारतीयों के लिए। तो कुछ मौलिक अधिकार तो मैंने आपको बताया कि सिर्फ भारतीयों के लिए है, विदेशियों को प्राप्त नहीं है। और क्या है, भारत के नागरिक होने के नाते और हमें क्या अधिकार है, क्या क्या अधिकार है? नंबर 2, चुनाव में वोट देने का अधिकार। वोट देने का अधिकार सिर्फ नागरिकों को होता है, विदेशियों को ऐसी कोई विशेष सुविधा नहीं होती। ठीक है। दूसरा, तीसरा, चुनाव में चुनाव लड़ने का अधिकार। भारत में चुनाव लड़ने के लिए भारतीय होना अनिवार्य है। कोई भी विदेशी व्यक्ति भारत में चुनाव नहीं लड़ सकता जब तक नागरिक ना हो। फिर इसके साथ कई सारे पदों पर नियुक्ति का अधिकार, राष्ट्रपति, राज्यपाल, सुप्रीम कोर्ट के जज और उससे बड़े बड़े पद जो है भारत में वो सिर्फ नागरिकों के लिए आरक्षित है, रिजर्व्ड है। ये यहाँ नागरिक ही होंगे, दूसरे नहीं हो सकते। पांचवा, मूल कर्तव्य, जो मौलिक कर्तव्य है संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क में जो ग्यारह मूल कर्तव्य हैं वो सिर्फ भारत के नागरिकों के लिए है। विदेशियों को उन मूल कर्तव्यों का पालन करना होगा ऐसा कुछ नहीं है। तो ये जो मैंने आपको बताया है ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो भारत में नागरिकों को अधिकार है सिर्फ भारत के नागरिक होने के नाते। यही अधिकार जब भारत के लोग बाहर जाएंगे तो उन्हें नहीं मिलेंगे, वो अधिकार वहां के देश के उनके नागरिकों को दिए जाएंगे। तो यही फायदा होता है नागरिक होने का। अब हमने ये तो देख लिया कि नागरिकता क्या होती है, नागरिक क्या होता है और इन्हें कई सारे अधिकार हैं। अधिकारों के साथ साथ नागरिकों को भारत के प्रति कुछ कर्तव्यों का निर्वहन भी करना होता है। तो वो कहते हैं ना कि अधिकारों के साथ साथ कर्तव्य भी आते हैं। With great power comes great responsibility. जितनी पावर बढ़ती जाती है, अधिकार बढ़ते जाएंगे, शक्ति बढ़ती जाती है, उतने उत्तरदायित्व भी आपके बढ़ते जाते हैं। तो एक नागरिक होने के नाते ये हमारा कर्तव्य है कि हम एक टैक्स जो है, कर जो है, भुगतान करें, राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रगान का सम्मान और देश के रक्षा करें। भारत में नागरिक जन्म से या प्राकृतिक रूप से राष्ट्रपति बनने की योग्यता रखता है, जबकि अमेरिका में केवल जन्म से ही नागरिक राष्ट्रपति बन सकता है। ये अंतर आपको पता होगा कि अगर मैंने आपसे कहा कि भारत में अगर राष्ट्रपति बनना हो तो एक नागरिक बन सकता है, कोई विदेशी राष्ट्रपति नहीं बन सकता। लेकिन क्या वो भारत में नागरिक जन्म से होना चाहिए, मतलब यहीं पर पैदा हो, यहीं पर नागरिक के रूप में शुरुआत करे अपने जीवन की? ऐसा नहीं है। कोई व्यक्ति जो दुनिया के किसी भी कोने में पैदा हुआ, किसी भी देश में हुआ, किसी भी देश का नागरिक हो, अगर वर्तमान में भारत का नागरिक है, यदि उसने भारत की नागरिकता कैसे भी अर्जित कर ली है, now he और she is considered as a citizen of India.
तो वो राष्ट्रपति का चुनाव भारत में लड़ सकता है और राष्ट्रपति बन सकता है। ऐसा आपको लग रहा होगा कि बड़ा इसमें क्या है, बड़ी बात क्या है ऐसा, लेकिन बड़ी बात यह कि अमेरिका में ऐसा नहीं हो सकता। अमेरिका में अगर आपको राष्ट्रपति बनना है तो आपको अमेरिका में जन्म से नागरिक होना पड़ेगा। अगर आप कहीं और पैदा हुए और बाद में आप अमेरिका के नागरिक बने तो फिर आप इस जीवन में अमेरिका के राष्ट्रपति नहीं बन सकते। Is that clear? अब हम लोग देखें संवैधानिक उपबंध क्या है। एक नागरिक होके या नागरिकता से जुड़े हुए संवैधानिक उपबंध में आपको बता दूं, अनुच्छेद 5 से 11 हमारे संविधान का जो भाग है 2, वो नागरिकता के बारे में चर्चा करता है। देखो, जब ये संविधान बना तो आपको पता है कि 26 जनवरी 1950 से संविधान लागू हुआ है। तो 26 जनवरी 1950 के दिन कौन व्यक्ति भारत का नागरिक माना जाएगा, कौन नहीं माना जाएगा, क्योंकि तब भारत आजाद भी हुआ था और बंटवारा भी हुआ था, तो ये तय करना जरूरी था कि उस दिन भारत का नागरिक बनने की योग्यता किसके पास है, किसके पास नहीं। ऐसा तो नहीं कि किसी को एकदम से बाहर निकाल देंगे, तुम जाओ इस देश से बाहर, तुम नागरिक नहीं हो यहाँ के। तो क्या योग्यता होनी चाहिए, ये संविधान में लिखा है। संविधान में आपको ये मिल जाएगा कि 26 जनवरी 1950 के पहले भारत का नागरिक कौन उस दिन माना जाएगा, कौन नहीं माना जाएगा। और उसके बाद जब यह संविधान लागू हो जाएगा, आने वाले समय में कौन भारत का नागरिक बन सकता है, कौन नहीं बन सकता है, ये संसद तय करेगी, क्योंकि देश की सबसे बड़ी विधायी संस्था वही है, तो उसको ये तय करने का अधिकार होना चाहिए कि कौन व्यक्ति भविष्य में भारत का नागरिक बन सकता है और कौन नहीं बन सकता है। तो इस संबंध में स्थायी और विस्तृत उपबंध नहीं है, यह सिर्फ उन लोगों की पहचान करता है जो कि 26 जनवरी 1950, जिस दिन भारत का संविधान, अभी परसों ही गणतंत्र दिवस गया, उस दिन भारत के नागरिक बनेंगे या बने, उनके बारे में इसने बताया है। इसमें न तो इनके अधिग्रहण और न ही नागरिकता की हानि की चर्चा की गई है। मतलब जो आप ये पढ़ते हो ना कि पांच तरह से भारत के नागरिक बन सकते हैं, आपने पढ़ा होगा जन्म के द्वारा, वंश के द्वारा, ये जो आप पढ़ते हैं, या तीन तरीके से नागरिकता जा सकती है, ये संविधान में नहीं लिखा है। इस बात को ध्यान से समझ लो कि संविधान में कुछ भी नहीं लिखा है इस बारे में। संविधान तो खाली ये बताता है कि 26 जनवरी 1950 को हमारे देश में जो जो व्यक्ति थे उनमें से कौन नागरिक माने जाएंगे और कौन नहीं माने जाएंगे। तो ये सब आपको कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलने वाला, ध्यान रखना। ये संसद को इस बात का अधिकार देता है कि वो नागरिकता से संबंधित मामलों की व्यवस्था करने के लिए कानून बनाए। अल्टीमेटली अधिकार सारा पार्लियामेंट के पास है। Ultimately parliament will decide कि कौन भारत का नागरिक हो सकता है और कौन नहीं। इसीलिए संसद ने नागरिकता अधिनियम 1955 को पारित किया। एक अधिनियम 1955 में बनाया गया नागरिकता का, सिटीजनशिप एक्ट, इसको बोलते हैं सिटीजनशिप एक्ट 1955। हाल ही में भारत में इतने बवाल, इतने धमाल और इतने सारे विवादों का जो ये कारण रहा है ये अधिनियम, आपको पता होगा, क्योंकि अभी सरकार ने हाल ही में नागरिकता अधिनियम में संशोधन किया, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, नागरिकता संशोधन अधिनियम जो 1950-55 का ये अधिनियम है, इसमें कुछ संशोधन किया गया क्योंकि सरकार कुछ प्रावधान अपने लागू करना चाहती। हालांकि ऐसा नहीं है कि पहली बार भारत में नागरिकता अधिनियम में संशोधन हुआ है, ऐसा नहीं है। भारत के नागरिकता अधिनियम में कई बार संशोधन हुआ है, पर पहले कभी इस तरीके का बवाल नहीं मचा। ये बवाल जो पहली बार हुआ है उसके कारण आपको पता है, क्योंकि सरकार ने कुछ धार्मिक आधार पर नागरिकता से जुड़े हुए प्रावधान किए थे कि भारत के आसपास के जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के जो मुल्क हैं, यहाँ के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने से जुड़े हुए कुछ मामले थे, उसको लेकर विवाद हुआ, जो मैं आपको बताऊंगा आगे। तो समय समय पर इस अधिनियम में संशोधन होता रहा है। वो सब बात की बात। पहले ये समझने की कोशिश करते हैं, पहले हम लोग ये समझने की कोशिश करते हैं कि 26 जनवरी 1950 को क्या माजरा था। 26 जनवरी 1950 को जब संविधान बना तो संविधान के अनुसार चार कैटेगरी के लोग भारत के नागरिक बनने के योग्य थे या नागरिक बने। चार कैटेगरी मतलब चार तरह के लोगों को भारत का नागरिक माना गया था। कब? मैं फिर बता रहा हूं आपको, 26 जनवरी 1950। अब जैसे मान लो कि आप 26 जनवरी, एक थोड़ी सी कल्पना करिए, थोड़ा सा टाइम मशीन से पीछे चलिए, मान लो कि आज 26 जनवरी 1950 का दिन है, एक बड़ा ही शुभ दिन है क्योंकि आज सुबह सुबह भारत का संविधान लागू हुआ है, बड़ी खुशी है, अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है कि अब एक गणतंत्र और एक संप्रभु देश में रहेंगे हम लोग, अच्छी बात है। लेकिन एक चिंता की बात, एक चिंता जो मेरे दिमाग में है वो ये कि मैं, क्या मैं भारत का नागरिक माना जाऊंगा कि नहीं। ये आज मेरे दिमाग में, मेरे और मेरे परिवार को लेकर मुझे चिंता है कि मैं भारत की नागरिकता की उस श्रेणी में आता हूं कि नहीं आता हूं। तो जो भी व्यक्ति उस दिन इन चार कैटेगरी जो मैं आपको बताऊंगा, इन चार शर्तों में से किसी एक को भी पूरा कर दे कि अगर आप इन चार श्रेणी में से किसी एक में आते हैं तो आप भारत के नागरिक हैं, चिंता ना करें, मुंह ढक के सो जाएं आराम से, आपको परेशानी की कोई बात नहीं है। और अगर आप इन चारों कैटेगरी में नहीं आते तो आपको सोचना पड़ेगा फिर कुछ आगे।
क्या कैटेगरीज थी, कौन कौन से लोग भारत के नागरिक उस दिन माने गए, इस पर मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। देखो, पेशेंस रखना पड़ेगा। मैं आपको पांच मिनट में ये सारी चीजें बता के निकल सकता था, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप एक बार पढ़ लें, अच्छे से पढ़ लें, एक एक चीज को दिमाग में उतार लें, समझ लें कि उस दिन क्या हुआ था, तो फिर आगे आपको परेशानी नहीं आएगी। ठीक है, अब शर्त क्या है? नंबर एक, एक व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी है और इन तीन में से कोई एक शर्त पूरी करता है, मतलब भारत में ही रह रहा है, जब से पैदा हुआ है, जब से भारत में ही रह रहा है, और इन तीनों में से कोई एक शर्त पूरी करता है। कौन सी शर्त? <coughs> नंबर एक, यदि उसका जन्म भारत में हुआ हो या उसके माता पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ या संविधान लागू होने के पांच साल पहले से वो भारत में रह रहा हो, अनुच्छेद पांच कहता है। अनुच्छेद पांच में पहली शर्त है कि आपके माता पिता में से कोई भी भारत में पैदा हुआ हो, किसी एक का जन्म, दोनों का नहीं, किसी एक का भी जन्म भारत में हुआ हो और संविधान लागू होने के पांच साल पहले से आप भारत में रह रहे हो, मतलब 1945 से, 50 में संविधान लागू हुआ, 1945 से आप भारत में रह रहे हो या उससे पहले से, तो आप भारत के नागरिक माने जाएंगे। ये पहली शर्त। दूसरी, एक व्यक्ति जो पाकिस्तान से भारत आया हो, चूंकि 1947 में बंटवारा हो गया था और ये 1950 की बात है, तो पाकिस्तान से भारत आया हो, या तो आजादी के समय पाकिस्तान चला गया हो या पहले पाकिस्तान में रह लो, बाद में आ गया हो पाकिस्तान से भारत में। एक व्यक्ति जो पाकिस्तान से भारत में आया हो और उसके माता पिता या दादा दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हों। दूसरा यह है कि यदि आप पाकिस्तान से भारत आए हैं, लेकिन आप जब आजादी हुई या बंटवारा हुआ उससे पहले जो भारत था, उस अखंड भारत में आपके माता पिता दादा दादी में से कोई पैदा हुआ हो और निम्न दो में से कोई एक शर्त पूरी करता हो तो वो भारत का नागरिक बन सकता है। कैसी शर्त? बात समझ में आ रही है? आप आए कहां से हो? आप आए हो पाकिस्तान से और आप भारत के नागरिक माने जाओगे कि नहीं माने जाओगे, ये क्वेश्चन है। तो आपको एक तो ये देखना है कि क्या आपके माता पिता दादा दादी कोई भी अखंड भारत में विभाजन के पहले पैदा हुए थे या रहे थे, ठीक है, और इनमें से कोई एक शर्त कि 19 जुलाई 1948 से पहले भारत आ गया हो और उस तिथि से उसने सामान्यतः भारत में निवास किया हो, मतलब 19 जुलाई 1948 से पहले आप भारत में आ गए हो और तब से लेकर आज तक आप भारत में रह रहे हो, या 19 जुलाई 1948 या उसके बाद आप भारत में आए हो और वो भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत हो, लेकिन ऐसे व्यक्ति का पंजीकृत होने के छह माह तक भारत में निवास करना आवश्यक है। अब इसमें दो कैटेगरी है, एक जो 19 जुलाई 1948 के पहले आने वालों की है, जो पहले ही आ गए हैं तब से रह रहे हैं, ठीक है। जो दू, जो दूसरी कैटेगरी के लोग हैं जो 19 जुलाई 1948 के बाद भारत में आए हैं और आने के बाद भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत हुए हैं या छह महीने से वो भारत में पंजीकृत होने के लिए छह माह तक वो भारत में निवास कर रहे हैं, तो इस प्रकार का व्यक्ति भी भारत का नागरिक माना जाएगा। तीसरा, ये तो हो गए दो, ये दो हो गए। तीसरा, एक व्यक्ति जो 1 मार्च 1947 के बाद भारत से पाकिस्तान चला गया हो लेकिन बाद में भारत में पुनर्वास के लिए लौट आया हो, तो वो भारत का नागरिक बन सकता है। वो हमारे कहावत है, कहावत है कि सुबह का भूला अगर शाम को लौट आए तो उसे भूला नहीं कहते। कोई व्यक्ति जो 1 मार्च 1947 के बाद पाकिस्तान चला गया हो भारत से, लेकिन उसको वहां जमा नहीं, अच्छा नहीं लगा कि ये क्या मुल्क है, क्या देश है, कहाँ आ गया मैं, वापस आ जाओ, और वो फिर भारत आ गया, तो वो भी भारत का नागरिक उस दिन बन सकता था। ठीक है, 1 मार्च 1947 के बाद भारत से पाकिस्तान गया हो लेकिन बाद में वो व्यक्ति भारत में फिर लौट आया हो तो वो नागरिक बन सकता है। उसे पंजीकरण प्रार्थना पत्र के बाद छह महीने तक रहना पड़ेगा, कम से कम उसको एक रिक्वेस्ट देनी होगी रजिस्ट्रेशन के लिए, और कम से कम छह महीने तक वो भारत में रहना चाहिए। ये तीसरा हो गया। चौथा, एक व्यक्ति जिसके माता पिता या दादा दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हो लेकिन वो भारत के बाहर रह रहा है। अब मान लीजिए कि मैं एक ऐसा व्यक्ति हूं जो भारत से बाहर हूं, भारत में हुई नहीं, लेकिन मेरे माता पिता या दादा दादी में से कोई भारत में पैदा हुआ था, तो मैं भी भारत का नागरिक बन सकता हूं। कैसे? यदि उसने भारत के नागरिक के रूप में पंजीकरण कूटनीतिक तरीके या पार्षदीय प्रतिनिधि के रूप में आवेदन किया हो कि मुझे भी भारत का नागरिक बनना है, इस प्रकार का एक आवेदन रजिस्ट्रेशन के लिए दिया हो, यह व्यवस्था भारत के बाहर रहने वाले भारतीयों के लिए बनाई गई है ताकि वे भारत की नागरिकता ग्रहण कर सके। तो ऐसा व्यक्ति भी भारत का नागरिक बन सकता है, रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन दे, प्रार्थना करे, रिक्वेस्ट करे और वो भी बन जाएगा।
तो कुल मिलाकर ये जो व्यवस्थाएं मैंने आपको बताई है नागरिकता को प्राप्त करने की, इनमें आपको ये चार मिलेगा। एक जो भारत का मूल निवासी हो, जिसके दादा दादी माता पिता भी भारत में पैदा हुए हैं, वो भी भारत में ही रह रहा है हमेशा से, तो वो भारत का नागरिक माना गया उस दिन। दूसरा, ऐसा व्यक्ति जो भारत से पाकिस्तान चला गया हो, फिर आ गया हो, वह व्यक्ति पाकिस्तान स्थानांतरित हुआ हो लेकिन बाद में लौट आया हो, ये एक ही है। <laughs> ठीक है, व्यक्ति जो पाकिस्तान से भारत आया हो ये एक मामला है, और दूसरा मामला कि भारत से पाकिस्तान जाए और फिर लौट आए, वो भी नागरिक बन सकता है भारत का। जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस में जब बंटवारा हुआ तो कई सारे लोग जो है वो पाकिस्तान में चले गए, कई लोग इंडिया में रह गए। तो एक जो पाकिस्तान से भारत आया और एक जो पाकिस्तान जाके वापस भारत आ गया, ये दोनों ही कैटेगरी के लोग भारत के नागरिक बनने के योग्य थे। और चौथा, भारतीय मूल का व्यक्ति जो भारत से बाहर रह रहा, जिसके दादा दादी नाना नानी माता पिता कोई भारतीय थे लेकिन वो भारतीय नहीं है, वो भी भारत का नागरिक बनने की योग्यता रखता था। तो ये मैंने आपको बताया 26 जनवरी 1950 के दिन कौन व्यक्ति भारत का नागरिक बन सकता था और कौन व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं बन सकता था। यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, नागरिकता संबंधी अन्य प्रावधान और मैं आपको बता दूं जो संविधान में है। देखो, ये संवैधानिक प्रावधान है जो संविधान में दिए गए हैं, वो आपको पता होना चाहिए कि हमारे संविधान में नागरिकता से जुड़े हुए अन्य प्रावधान क्या हैं। वह व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा या भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा जो स्वेच्छा से किसी अन्य देश की नागरिकता को ग्रहण कर लेगा। तो अगर मान लीजिए आपने किसी और देश की नागरिकता को अपना लिया, ठीक है, तो फिर आप भारत के नागरिक नहीं रहेंगे। वो जैसे हमारे यहाँ हिंदू विवाह अधिनियम है कि नहीं है कि एक पत्नी के होते हुए दूसरी शादी नहीं कर सकते, वो वैध नहीं मानी जाती। अगर आपको दूसरी शादी करनी है तो आपको अपनी पहली पत्नी को तलाक देना पड़ेगा, उसके बाद ही आप दूसरी शादी कर सकते हैं, नहीं तो नहीं। तो भारत का संविधान भी कुछ ऐसा ही कि आप भारत के नागरिक हैं तो किसी और देश की नागरिकता नहीं हो सकती, और यदि आपने भारत को के अलावा किसी और देश की नागरिकता ले ली, ग्रहण कर ली, तो फिर आप भारत के नागरिक नहीं माने जाएंगे।
आ गया समझ में? अब आप दो हाथों में लड्डू रख नहीं सकते, दो हाथों में लड्डू नहीं रख सकते कि आप भारत की नागरिकता भी रख लोगे और किसी दूसरे देश के नागरिक भी बन जाओगे, तो दो दो देशों की नागरिकता एंजॉय करोगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति जो भारत का नागरिक है या समझा जाता है वह ऐसा नागरिक बना रह सकता है यदि संसद इस प्रकार के किसी विधि का निर्माण करे। फिर संसद के ऊपर है, संसद कोई कानून बनाए तो वो आपको नागरिकता दे या सकती है, वंचित भी कर सकती कानूनों के द्वारा। संसद को यह अधिकार है कि वह नागरिकता के अर्जन और समाप्ति के और नागरिकता से संबंधित अन्य सभी विषयों के संबंध में विधि बना सकती है। तो आखिरकार मैंने आपसे कहा कि यह शक्ति संसद के पास है कि वो नागरिकता को प्राप्त करने और खोने के कानून बनाए। अब आप ये जो पढ़ते हैं ना अधिनियम, अभी इसी अधिनियम इसी अधिनियम में संशोधन हुआ है, नागरिकता अधिनियम 1955। नागरिकता अधिनियम 1955 संविधान के लागू होने के बाद हमारे देश की नागरिकता की प्राप्ति मतलब अर्जन और समाप्ति, किसी को नागरिकता लेनी हो भारत की या कोई व्यक्ति भारत का नागरिक कैसे बन सकता है, तो ये अर्जन माना जाएगा और नागरिकता जाएगी या छोड़ना है उसको या वो नहीं छोड़ रहा फिर भी चली जाएगी, इसे समाप्ति कहते हैं। तो ये उपबंध संविधान के लागू होने के बाद ये अधिनियम करता है। मूल रूप से नागरिकता अधिनियम 1955 ने भी राष्ट्रमंडल नागरिकता प्रदान की है, लेकिन इस प्रावधान को नागरिकता संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा निरस्त कर दिया गया था। तो पहले तो ये था कि राष्ट्रमंडल देशों के नागरिक भी नागरिक माने जाएं या नागरिकता ले सकते हैं, इसको हटा दिया गया। अब तो सबसे पहले हम बात करते हैं, चलिए इस बारे में कि भारत की नागरिकता मिलेगी कैसे। आप भारत के नागरिक हो, मैं भारत का नागरिक हूं, तो हम भारत के नागरिक कैसे बने? आप कहोगे कि हमारा जन्म भारत में हुआ इसलिए हम भारत के नागरिक। तो क्या हर वो व्यक्ति जिसका जन्म भारत में होगा वो नागरिक माना जाएगा? ऐसा नहीं। हर वो व्यक्ति जिसका जन्म भारत से बाहर हो क्या वो भारत का नागरिक नहीं हो सकता? ऐसा भी नहीं। तो आखिरकार क्वेश्चन ये है कि भारत की नागरिकता का अर्जन, या हम इंग्लिश में कहते हैं एक्विजिशन ऑफ सिटीजनशिप, किसी व्यक्ति को नागरिकता कैसे मिल सकती है भारत की? पांच तरीकों से।
नागरिकता अधिनियम 1955 बताता है कि पांच वो तरीके हैं जिससे कोई व्यक्ति भारत का नागरिक बन सकता है। जैसे जन्म के द्वारा बाय बर्थ, कैसे इसको देखेंगे, वंशानुगत बाय डिसेंट, पंजीकरण बाय रजिस्ट्रेशन, प्राकृतिक बाय नेचुरलाइजेशन और समाविष्ट करके, समाविष्ट करके मतलब by incorporation of any territory, किसी इलाके को अपने इलाके में शामिल करके। इन पांच तरीकों से भारत की नागरिकता मिल सकती है। सबसे पहले मैं आपको जन्म से बताता हूं। जन्म से भारत की नागरिकता कैसे को, भारत में 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद, लेकिन 1 जुलाई 1947 से पूर्व जन्मा व्यक्ति अपने माता पिता के जन्म की राष्ट्रीयता के बावजूद भारत का नागरिक होगा। मतलब ऐसा कोई व्यक्ति जो भारत में 26 जनवरी 1950 को जन्मा हो या परंतु 1 जुलाई 1947 से पहले जन्मा, 1 जुलाई 1947 से पूर्व या 26 जनवरी 1950 को वो व्यक्ति भारत का नागरिक माना जाएगा माता पिता के जन्म की राष्ट्रीयता के बावजूद। ये पहला प्रावधान है। अभी इसको धीरे से और डिटेल में समझते हैं। भारत में 1 जुलाई को या उसके बाद जन्मा व्यक्ति केवल तभी भारत का नागरिक माना जाएगा यदि उसके जन्म के समय उसके माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक हो। तो ये मामला थोड़ा और पेचीदा हो जाता है आगे कि यदि 1 जुलाई, जो मैंने आपको ये डेट बताई थी, 1 जुलाई 1947 से पहले जन्मा हो, लेकिन अगर बाद में जन्मा हो, 1 जुलाई 1947 के बाद में अगर भारत में जन्मा हो तो वो नागरिक कब माना जाए? वो नागरिक तभी माना जाएगा जब उसके माता पिता दोनों भारतीय हो। माता भी भारतीय होनी चाहिए, पिता भी भारतीय होना चाहिए, ठीक है। माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक हो, मतलब या तो माता या पिता, मतलब ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि माता ही हो या पिता ही हो, दोनों दोनों में से कोई भी एक, ये जो लिखा है, ऐसा व्यक्ति भारत में नागरिक माना जाएगा तभी जब जन्म के समय, मतलब जन्म के समय उसकी माता भारतीय हो या पिता, या दोनों हो चलेगा, दोनों हो तो भी चलेगा, एक हो तो भी चलेगा, और वो व्यक्ति भारत का नागरिक, ठीक है, माना जाएगा। जैसे आप सभी का जन्म भारत में हुआ है, मेरा भी जन्म भारत में हुआ है, हम भारतीय हैं, हम भारत के नागरिक हैं, तो क्यों? क्योंकि जन्म के समय हमारे माता पिता भारतीय नागरिक थे तो हम भी भारतीय नागरिक माने गए। हमारा जन्म भारत में हुआ, हमारे माता पिता भी भारतीय हैं, हालांकि दोनों भारतीय हैं, पर ऐसा कोई जरूरी नहीं है अगर माता पिता में से कोई एक भी भारतीय हो तो भी आप भारत के नागरिक माने जा सकते हैं। ठीक है, आ गया समझ में? ये पहला प्रावधान।
इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति का जन्म 3 दिसंबर 2004 के बाद भारत में हुआ हो तो वह उसी दशा में भारत का नागरिक माना जाएगा यदि उसके माता-पिता दोनों उसके जन्म के समय भारत के नागरिक हो या माता-पिता में से एक उस समय भारत का नागरिक हो तथा दूसरा अवैध प्रवासी न हो। अब मान लीजिए कि कोई बच्चा है जिसका जन्म 3 दिसंबर 2004 के बाद में हुआ। अब यह एक क्वेश्चन है कि सानिया मिर्जा का बच्चा भारतीय होगा या पाकिस्तानी? तो मैंने आपसे कहा कि 2004 के बाद में जितने बच्चे जन्मे होंगे, देखो 2004 के बाद 3 दिसंबर 2004 के बाद में जितने भी बच्चे भारत में पैदा हुए या होंगे वो भारत के नागरिक तभी माने जाएंगे यदि माता-पिता दोनों भारतीय हो, और अगर दोनों भारतीय नहीं हो तो एक भारतीय हो और दूसरा अवैध प्रवासी नहीं होना चाहिए। ऐसी दशा में बच्चा भारत का नागरिक माना जाए। ठीक है, तो ये आपका एक मामला क्लियर। जन्म के समय आपका जन्म भारत में होना चाहिए, जन्म के समय माता पिता भारतीय होने चाहिए, कुछ डेट्स हैं, और अगर नहीं भी है तो अवैध प्रवासी तो कम से कम नहीं होना चाहिए। एक भी नागरिक है तो चल जाएगा, लेकिन अवैध प्रवासी कोई नहीं होना चाहिए। ऐसी दशा में बच्चा भारत का नागरिक माना जाता है। भारत में जो विदेशी राजनयिक हैं, जो शत्रु देश के बच्चे हैं, वो भारत के नागरिकता को अर्जित करने का अधिकार नहीं रखते। अब आ जाओ वंश के आधार पर। ये तो मैंने आपको बताया कि भारत में बच्चा पैदा हुआ। अब कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोगों के बच्चे भारत में नहीं पैदा होते, भारत से बाहर हो जाते। जैसे कोई व्यक्ति जॉब कर रहा है भारत से बाहर, वर्किंग वीजा पर है, साल महीना, छह महीना, साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पिछले साल दो साल से वो विदेश में ही रह रहा है, वहीं काम कर रहा है, वो भारतीय है, पत्नी भी भारतीय है। अब वहीं पर उनको एक बेबी होता है, अमेरिका में, ब्रिटेन में, कनाडा में, जहां भी वो काम कर रहा है। अब वो बच्चा भारत से बाहर पैदा हुआ। क्वेश्चन ये है कि क्या वो भारत का नागरिक माना जाएगा? क्या वो भारत का नागरिक माना जाएगा? तो यदि बच्चा भारत से बाहर पैदा हुआ है तो भी वो भारतीय माना जाता है या माना जा सकता है यदि जन्म के समय माता-पिता भारतीय हो। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि वो दोनों दंपत्ति जो बाहर जॉब कर रहे हैं, बाहर रह रहे हैं और वहां उनको बेबी हुआ, भारतीय है, तो वो बच्चा भी भारतीय ही होगा, भले वो किसी भी देश में पैदा हुआ।
ठीक है, कोई व्यक्ति जिसका जन्म 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद लेकिन 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से पहले इस अवधि में भारत के बाहर हुआ और वो वंश के आधार पर भारत का नागरिक बन सकता है यदि जन्म के समय उसके पिता भारतीय हो। तो पहले ये कॉलम जो है पिता का था, आजकल माता पिता दो ही का हो गया। पहले ये था कि सिर्फ पिता भारतीय होगा तो ही भारतीय माना जाएगा, माता से कोई लेना देना नहीं था। लेकिन 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को या उसके बाद यदि किसी व्यक्ति का जन्म भारत से बाहर हुआ है और उसके जन्म के समय माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक हो, अब दोनों की पिता की जरूरत नहीं, दोनों में से कोई एक, तो बच्चा भारत का नागरिक माना जाएगा 1992 के बाद। मतलब आपको यह समझना है कि अगर किसी बच्चे का जन्म 92 से पहले भारत से बाहर हुआ और पिता भारतीय है तो वो भारत का नागरिक माना जाएगा, माता से काम नहीं चलेगा। और 92 के बाद अगर कोई बच्चा भारत से बाहर पैदा हुआ है और जन्म के समय माता पिता में से कोई एक भी भारतीय है तो बच्चा भारत का नागरिक बन जाएगा। ठीक है, इसको हम कहेंगे वंश के आधार पर नागरिकता। 3 दिसंबर 2004 के बाद बाहर जो है भारत से बाहर जन्मा कोई व्यक्ति वंश के आधार पर भारत का नागरिक नहीं हो सकता यदि उसके जन्म के एक वर्ष के भीतर भारतीय कॉन्सुलेट में उसके जन्म का पंजीकरण न करा दिया गया हो या केंद्र सरकार की सहमति से उक्त अवधि के बाद पंजीकरण न हुआ। मतलब 2004 में सरकार ने एक और संशोधन किया कि अगर आपका बच्चा 2004 के बाद भारत से बाहर पैदा हुआ है और पैदा होने के बाद आपने एक, एक वर्ष, एक साल के अंदर अंदर उसका आपने इंडियन एम्बेसी में पंजीकरण नहीं करवाया, रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, तो वो भारत का नागरिक नहीं बन पाएगा। भले ही माता पिता भारतीय हो तब भी उनको उस बच्चे का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, नहीं तो वो भारत का नागरिक माना नहीं जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? तो ये 2004 के बाद का प्रावधान है। इस प्रकार बच्चे का भारतीय कॉन्सुलेट में पंजीकरण कराते समय आवेदन पत्र में माता-पिता को इस आशय का शपथ पत्र देना होगा कि उनके बच्चे के पास किसी अन्य देश का पासपोर्ट नहीं है। तो उन्हें बताना पड़ेगा कि हमारा बच्चा किसी देश का नागरिक नहीं है और इसे हम भारतीय नागरिक के रूप में पंजीकृत करवाना चाहते हैं। पुनः एक नाबालिग जो वंश के आधार पर भारत का नागरिक है, साथ ही वह किसी अन्य देश का भी नागरिक है, उसकी भारतीय नागरिकता समाप्त हो जाएगी। अगर मान लीजिए कि कोई नाबालिग जो 18 साल का भी नहीं हुआ है और वो भारत का नागरिक है लेकिन किसी और देश का नागरिक भी वो है, तो उसकी भारतीय नागरिकता समाप्त हो जाएगी जब तक कि वह अन्य देश की नागरिकता या राष्ट्रीयता का परित्याग वयस्क होने के छह माह के अंदर नहीं कर देता। तो मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूं कि मान लो एक बच्चा है दस साल का और वो वंश के आधार पर भारतीय नागरिक होने का पात्र है, भारत से बाहर है, लेकिन वो किसी और देश का नागरिक भी है। वो बच्चे के पास दो नागरिकता हो गई। अब जैसे ही वो अठारह साल का होगा उसको उस देश की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी छह महीने के अंदर अंदर। जिस दिन वो अठारह साल का होगा छह महीने के अंदर अंदर उसको उस देश की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी। नहीं छोड़ेगा तो भारतीय नागरिकता गई। अगर वो चाहता है कि जीवन भर भारतीय नागरिक बना रहे तो अपने 18 साल पूरे होने के छह महीने के अंदर अंदर वो उस देश की नागरिकता को छोड़ दे। ठीक है, ये मैंने जो आपको बताया है, ये मैंने आपको बताया है नागरिकता को कैसे वंश के द्वारा हासिल किया जा सकता है। कुछ भी नहीं, एकदम सिंपल तरीके से मैं आपको बता देता हूं। जन्म के द्वारा नागरिकता लेनी हो तो बच्चे का जन्म भारत में होना चाहिए और जन्म के समय माता पिता में से कोई एक भारतीय नागरिक होना चाहिए। वंश के द्वारा नागरिकता चाहिए तो बच्चे का जन्म भारत से बाहर होना चाहिए और जन्म के समय माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक होना चाहिए और उन्हें अपने बच्चे का रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए एक साल के अंदर, तो वो भारतीय नागरिक माने जाएंगे। आ गया समझ में? पंजीकरण द्वारा केंद्र सरकार आवेदन प्राप्त होने पर भी किसी व्यक्ति को भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत कर सकती है। मान लो किसी व्यक्ति को भारत का नागरिक बनना है, पर ना तो माता भारतीय है ना पिता भारतीय, उसके माता पिता भारतीय नहीं है, विदेशी है कोई, वो भारत का नागरिक हो सकता है, भारत की कल्चर को लेकर, संस्कृति को लेकर लेकर या किसी और चीज को लेकर आकर्षित हो जाए, वो भारत में आना चाहता हो, यहाँ रहना चाहता हो, बसना चाहता हो, तो कैसे बन सकता है भारत का नागरिक? पंजीकरण के द्वारा, रजिस्ट्रेशन करवा के बन सकता है। पंजीकरण के द्वारा भारत की नागरिकता हासिल की जा सकती है। केंद्र सरकार को आवेदन देना पड़ेगा, एक रिक्वेस्ट, एक आवेदन उसको केंद्र सरकार को एप्लीकेशन देनी पड़ेगी कि मैं भारत का नागरिक बन सकता हूं, लेकिन उसके लिए शर्त है कि वो निम्नलिखित में से कोई एक श्रेणी से जुड़ा हो। मतलब हर कोई नहीं, कुछ ही लोग हैं जो रजिस्ट्रेशन करवा के भारतीय बन सकते हैं। कौन कौन? एक भारतीय मूल का व्यक्ति जो नागरिकता के आवेदन देने से ठीक सात साल पहले भारत में रह चुका हो, मतलब दादा दादी पूर्वज भारतीय थे, वो नहीं है, वो बनना चाहता है तो आवेदन दे दे, एप्लीकेशन दे दे, लेकिन एप्लीकेशन देने से पहले कम से कम सात साल से भारत में रह रहा, मिनिमम सेवन ईयर्स, सात साल हो चुके हैं भारत में रहते रहते, दादा दादी पूर्वज भारतीय थे, तो मैं भारत का नागरिक बन सकता हूं, नंबर एक। नंबर दो, भारतीय मूल का वह व्यक्ति जो अविभाजित भारत के बाहर या किसी अन्य देश में रह रहा हो, जो कि जब भारत आजाद हुआ उसके पहले से किसी दूसरे देश में रह रहा हो, भारतीय मूल का हो, वो भी आवेदन दे सकता है। तीसरा कि सबसे अच्छा तो यही लगता है लोगों को, शादी। हमारे यहाँ दुनिया में किसी देश की नागरिकता हासिल करने का मुझे जहां तक लगता है सबसे आसान तरीका लोगों को यही लगता है। किसी को कनाडा का नागरिक बनना है तो वो कनाडा का दामाद ढूंढता है, ऐसा लड़का, एनआरआई लड़का जो कि कनाडा में रह रहा हो, बिटिया से शादी करके उसको कनाडा ले जाए, वही नागरिक बना ले। तो अमेरिका में जैसे ग्रीन कार्ड चलता है, तो कई सारे लोग इस फिराक में रहते हैं कि अमेरिका के किसी शख्स से विवाह हो जाए, शादी हो जाए और वहां पर फिर जीवन भर आराम से अपना रहे। तो शादी करके नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, ये तो आपको पता होगा। ऐसा ही भारतीय नागरिकता के साथ भी है, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति जिसने भारत के किसी नागरिक से शादी कर ली हो और शादी कर पंजीकरण के लिए प्रार्थना पत्र देने से पहले सात साल से भारत में रह रहा, शादी कर ली, शादी करने के बाद सात साल हो चुके हैं भारत में रहते रहते, अब वो एप्लीकेशन दे सकता है। मतलब आवेदन तभी दे सकता है जब वो सात साल से भारत में रह रहा हो, शादी करने के बाद। ऐसे थोड़ी आज शादी हुई और कल पहुंच गए कि नागरिकता दो। कम से कम सात साल से आप यहां रह रहे हो शादी के बाद से, तो आपको नागरिकता मिल सकती है, पंजीकरण आपका हो सकता है, ठीक है। तो ये सात साल वाला कॉलम याद रखना। फिर भारत के नागरिक के नाबालिग बच्चे, जो भारतीय नागरिक मैंने आपको बताया था अभी, जो विदेश में रह रहे हैं, वो अपने नाबालिग बच्चों का पंजीकरण करा सकते हैं और उन्हें नागरिक बना सकते हैं। कोई व्यक्ति जो पूरी आयु तथा क्षमता का हो और उसके माता-पिता भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत हो, मतलब वो ना हो लेकिन माता-पिता भारतीय हो, वो वयस्क हो और वो भारत का नागरिक बनना चाहता हो, तो वो भी पंजीकरण के द्वारा, आवेदन के द्वारा बन सकता है।
कोई व्यक्ति जो पूरी आयु और क्षमता का हो और वह या उसके माता पिता स्वतंत्र भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत हो या वह पंजीकरण का इस प्रकार का आवेदन देने से 12 महीने से साधारणतः निवास कर रहा हो, ऐसा व्यक्ति भी भारत का नागरिक बन सकता है जिसके माता पिता एक आजाद भारत के नागरिक के रूप में रजिस्टर्ड है, पंजीकृत है और वो भी कम से कम 12 महीने से आवेदन देने के पहले भारत में रह रहा हो। कोई व्यक्ति जो पूरी आयु तथा क्षमता का होने तथा समुद्र पार किसी देश के नागरिक के रूप में पांच वर्ष से पंजीकृत हो और वह पंजीकरण का इस प्रकार का आवेदन देने से 12 महीने से साधारणतः निवास कर रहा हो। ये सब घुमा फिरा के लगभग लगभग वही बातें हैं। इस तरीके से भारत की नागरिकता आपको मिल जाएगी अगर आप वयस्क हैं, आपकी आयु, आप एडल्ट हैं, 18 साल से ऊपर हैं, अपनी पूरी क्षमता या अपने पूरे होशो हवास में आप ऐसा कुछ फैसला लेते हैं। एक व्यक्ति जन्म से भारतीय मूल का माना जाएगा यदि वह या उसके माता पिता में से कोई अविभाजित भारत में पैदा हुआ हो या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत का अंग बनने वाले किसी भू क्षेत्र के निवासी हो। अब एक जो आप बार बार टर्म पढ़ते हैं, भारतीय मूल का व्यक्ति, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, तो भारतीय मूल का व्यक्ति कौन माना जाता है? भारतीय मूल का व्यक्ति किसको बोलेंगे? जिसके माता पिता में से कोई आजादी के पहले भारत में पैदा हुए हों या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत में पैदा हुए हों, वो भारतीय मूल का माना जाएगा। उपरोक्त सभी श्रेणियों के लोगों को भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत होने के बाद निष्ठा की शपथ लेनी होगी। अब अगर आपने भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन दिया है या आप बन गए तो आपको निष्ठा की शपथ लेनी पड़ेगी, ठीक है, भारत में नागरिक के रूप में। अब यह कि बिना नागरिकता कैसे सात साल रह सकता है, क्यों नहीं रह सकता? वीजा के द्वारा रहा जा सकता है। आपको अधिकार नहीं होंगे भारत में नागरिकों को जो प्राप्त है वो, लेकिन आप रह सकते हैं भारत में, ऐसा नहीं है सात साल क्या सात साल से ज्यादा भी रह सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो एक देश में या दूसरे देश में कई सालों रहते हैं बिना नागरिकता के। तो ऐसा थोड़ी कि आपको बाहर कर देंगे देश से अगर नागरिक नहीं है तो। आपके पास अगर दस्तावेज है, वीजा है, आपके पास अनुमति है रहने की, तो आप देश में रह सकते हैं। पर मैंने फिर कहा कि नागरिकता के बिना आपको अधिकार नहीं मिलेंगे कुछ। समझ में आई मेरी बात? वोट देना वगैरह ये सब आपको नहीं मिलेगा। तो पंजीकरण तक मैंने आपको बता दिया। कल जो अगला सेशन होगा इसके आगे हम लोग अगले सेशन में पढ़ेंगे अब जो नागरिकता प्राप्त करने के दो और तरीके हैं वो, और नागरिकता जाने के तीन तरीके जो हैं वो, और उसके आगे का पूरा मामला मैं आपको कल बताऊंगा। आज आपने session का टाइम हमारा लगभग हो चुका है। लाइक करना ना भूलें यार, प्लीज लाइक करिए। मैं ये चीज समझ नहीं पाता कि इतने सारे बच्चे क्लास देखते हैं लेकिन मुट्ठी भर बच्चे ही क्यों क्लास को लाइक करते हैं, जब आपको पता है कि ये चीज़ आपके फायदे के लिए है या आपको काम आएगी। तो जो एडुकेटर आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं उनको अप्रिशिएट किया करिए, ठीक है। तो आप सभी लोग डेली 12 बजे इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। 12 बजे से क्लास लाइव होती है। अभी हमारा नागरिकता वाला भाग चल रहा है, भाग संविधान का ये भाग दो है। आप सभी को पता है कि धीरे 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 हम लोग पूरा कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, यहाँ पर ऐसे पढ़ने वाले हैं। और जिस व्यक्ति को पीडीएफ चाहिए वो आपको पता है कहाँ जाना है। ये मेरा रेफरल कोड है सी के एल आई वी ई। अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना हो किसी भी समय अनअकैडमी का कोई भी सब्सक्रिप्शन आपको लेना हो तो सी के एल आई वी ई ये मेरा रेफरल कोड है, इसको यूज कीजिए। इसको यूज करके आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और मेरा पर्सनल गाइडेंस मेंटरशिप भी आपको मिलेगा। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, bye, take care, जय हिंद, let's crack it.